सर आपका नाम बताईए तात्याराम गनाजी भाले राव है आपकी उम्र? 69 साल है आप कहां रहते हैं? आपके इस्ट्री के अनुसार आप करीब तीन महिने पहले मौडरन उम्मेपती के पास आये थे हम मिले थे, तब आपकी क्या समस्या थी? मुझे बार-बार सास फूलने की वज़े से बहुत तकलिफ होती थी जब भी मैं तेजी से चलता तो मेरी सास से फूलने लगती थी पाले राव साथ आपके रिपोर्ट आभी मैंने देखे है तब के पेट स्कैन के रिपोर्ट और अभी जो निकाले हो अब आपकी सास फूलने की समस्या कैसी है जी हाँ अब बिल्कुल ठीक है सास फूलना अब पूरी तरह से कम हो गया है अभी आपको दूसरी कोई तकलिफ है कभी-कभी बस मुझे छाती के निचले हिस्से में थोड़ा सा दर्द होता है हर रोज नहीं कभी-कभी होता है श्रीवत तात्याराम भाले राव रहूरी अमदनगर इनको लंग का कैंसर डिटेक्ट हुआ था श्रीवत भाले राव जी का इस्टोपैटलोजी का रिपोर्ट है उसकी डेट है 11 परवरी 2024 उसमें जो डाइगनोसीज किया है वह है नौन स्मॉल सेल लंग अडिनो कार्षिनोमा राइट लंग मास बाइपसी ली थी आयएट्सी में सिके सेवन पॉजिटिव है सिके ट्वेंटि निगेटिव है टीटी एफ वन विकली पॉजिटिव सीए पॉजिटिव नैपसिन ए पॉजिटिव सीडी एकस्टू निगेटिव यह जो इस्टोपैदली का रिपोर्ट है उसमें इजी एफार एल के और आरो एस वन टेस्ट भी किये हुए है स्रीउद भालेर्यव जी का अउरंगाबाद का पेट स्केन का रिपोर्ट अपने पास है उसकी डेट है 17 फरवरी 2024 उनके रिपोर्ट के अनुसार थोरेक्स में इंक्रीज अप्टेग सीन इन लार्ज मास लीजन वीद मिनिमल पोस्ट कॉंट्रास्ट एन्हांस्मेंट इन्वा आर 95 mm मतलब 9.5 cm x 9.3 cm x 9.9 cm ml x ap x cc suv max 8.5 the mass is encasing lower lobe segment branches of right pulmonary artery low grade fdg uptake seen in small patchy consolidation and few sub centimeter size nodule seen in upper lobe of right lung suv max 2.9 mild pleural effusion is also there in right side increase the fdg uptake seen in right hyalur and subcarina lymph nodes largest measuring 12 x 10 mm suv max is 6.5 multiple fdg non avid sub centimeter sized nodules largest 6 mm are seen in left lung condition mild subcutaneous fat standing is seen at the site of icd abdomen and pelvis में कोई लिजन नहीं है musculoculatal कोई लिजन नहीं है तो इनको राइट लंग में ही लिजन बड़ा दिख रहा है तो यह उनका पेड़ सिटी का रिपोर्ट है उसके बाद हमने उनकी टीट्मेंट शुरू की मैंने खुद उनको देखा था टीट्मेंट शुरू करने के बाद उनके छाती में जो पहले लंग कैंसर में बार बार पानी या प्लिजन होता है वह नहीं हुआ और टोटली चला गया जैसे शुरू किया उसके बाद कभी उनके चेस का पानी निकलने की ज़रूत नहीं पड़ी तीन महने के बाद हमने सिटी स्कैन निकाल लिया तो अभी सिटी स्कैन का रिपोट बाद है सत्रा पाच दोजार चोबीस रिफरिंग डॉक्तर बुजे कुमर माने जो है सेंटर जो है सिटी स्कैन का डाइगनोब पेन सूर्भी ऑस्पिटल यह आमद नगर में है पेशेंट्स आईडी जिवरोफोर सी सिटी थोराइक्स है एट्रोजन ली एन्हेंसिंग 178 x 65 mm करीबन पचास परसेंट लीजन कम हुआ है उसका क्यूबी सेंटिमेटर निकालेंगे तो विद आसोसियेटेट सब सेग्मेंटल ब्रॉंक्स का टॉप इट कॉजेस पार्शल एंकेस्मेंट और लोब सेग्मेंट ब्रैंचेस पॉप राइट पल्मनरी आल्ट्री पोस आप यह इवीडन चेस्ट इन वेजन वाल इन नहीं है अग्जेसंट लोकुलेटेट फ्लॉड कलेक्शन इस नोटेड इन दर राइट प्योर्ल कैविटी थोड़ा सा फ्यूड दिखता है बड़ा नहीं क्यूंकि निकालने की ज़रुत नहीं पड़ी अनादर लोकुलेटे सोला इन तो बारा मिलिमेटर का एक्सेल प्लेन में चोटा सा है फ्यू नोडिल ओपैसिटीज आर नोटेड इन राइट अपर लोग थोड़े थोड़े हैं कि फाब्रो अटेलेक्टिक चेंजेस आर नोटेड इन दर आंटेरियर सेग्मेंट आप राइट अपर लोग मिडे सेग्मेंट आप राइट मीडल लोग तो करीबन पचास परसेंट बिमारी कम दिखती है जो दूसरे लंग में भी मेटर से दिखता है वह भी कम है जो बड़ी गटाने थी लिंपनोड थी वह भी कम है जो बड़ी गटान थी जो इसका साइज देखा हमने नाइन पॉइंट जो पहले स्कैन के रिपोर्ट में था वह अभी करीबन पचास परसेंट इतना कम दिख रही है पेशन पूरी तरह नॉर्मल है टीटमेंट शुरू करने के बाद पानी नहीं हुआ है पानी निकलने के जोरूत नहीं पड़ी कोई केमोथरपी या रेडियेशन कुछ भी नही रहे हो शुरूत पूरी तरह ठीक हो जाएगा अच्छी इंपूर्मेंट जो पेट सिटी में लिजन था ओए 38 क्यूबिक सेंटीमेटर का था अभी के रिपोर्ट के अनुसार अभी के सीजीटी के अनुसार जो तीन मैनी के बाद आमने निकाली 436 क्यूबिक सेंटीमेटर इ आइसा दिक रहा है अभी तो उनको कोई प्राउब्लिम नहीं है खाना खा रहे है घूम रहे है चाती का पानी निकल गया है सास पुलने की समस्या चली गई है इसका मतलब वो पुरीदर ठीक होंगे